Hello guys, welcome to the JK Study Online. Guys मैं लाया हूँ आपके लिए एक इम्पोर्टेंट सेशन ऑन MCQs जिसमें हम डिस्कस करेंगे कंप्यूटर्स के रिलेटेड इंपॉर्टेंट MCQs। इसमें हम लगभग 20 MCQs को डिस्कस करने वाले हैं जो आपके प्रीवियस ईयर एग्ज़ाम्स में आए हुए हैं। तो गाइस ये आपके अपकमिंग एग्ज़ाम्स जैसे कि jkssb के, जैसे stock assistant, veterinary, forester, forest guard और साथ में पंचायत सेक्रेटरी और फाइनेंस सब इंस्पेक्टर, लगभग jkssb के सभी एग्ज़ाम्स में 20 मार्क्स कैरी करता है कंप्यूटर, ठीक है। तो उसी के रिलेटेड 20 मार्क्स जो हैं, 20 क्वेश्चन जो हैं वो हम, हम डिस्कस करने वाले हैं। और गाइज वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि हम फुल मॉक टेस्ट जो है वो लाने वाले हैं जल्दी ही, ठीक है। तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब रखना ताकि आप भी उसको देख के अपनी जो तैयारी है उसको बांध सकें कि वो कितनी है, किस लेवल पे है अभी और कितनी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है, ठीक है। तो गाइज़ फर्स्ट जो क्वेश्चन है हमारा उसमें पूछा गया है हु इन्वेंटेड आईसीज, ठीक है। आईसीज यानी कि इंटीग्रेटेड सर्किट्स। इंटीग्रेटेड सर्किट्स को किसने किया था? तो ऑप्शन से जब तक पढ़ता हूँ मैं, आप राइट आंसर गेस करने की कोशिश करना। तो ऑप्शन ए है चार्ल्स बेबेज, ऑप्शन बी है ब्लेज पास्कल, ऑप्शन सी है जे एस किल्बी, ऑप्शन डी है नन ऑफ दीज। तो मैं आपको बता दूं इसका राइट रहेगा हमारा ऑप्शन सी यानी जे एस किल्बी, ठीक है। जे एस किल्बी ने ही इन्वेंट किया था आईसीज को, इंटीग्रेटेड सर्किट्स को, ठीक है। फिर इसके बाद सेकंड क्वेश्चन है small scale integration use in which generation of computers. Simply आपसे पूछा है कि जो स्मॉल स्केल इंटीग्रेशन है किस जनरेशन से स्टार्ट हुई थी। ऑप्शंस हैं first generation, second generation, third generation और फोर्थ जनरेशन, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं इसका राइट रहेगा हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड का थर्ड, ठीक है। थर्ड जनरेशन ऑफ कंप्यूटर्स में ही क्या यूज़ हुआ था, स्मॉल स्केल इंटीग्रेशन स्टार्ट हुई थी, ठीक है। और फोर्थ में क्या हुआ था, लार्ज स्केल और साथ में ultra large scale, ultra large scale, ठीक है, ये आप याद रखना। इसके बाद चलते हैं हम सीधा क्वेश्चन नंबर थर्ड की ओर। Which of the following transforms input data into output data. Simply आपसे पूछा है कि इनपुट डाटा को आउटपुट डाटा में ट्रांसफॉर्म कौन करता है। ऑप्शंस हैं ए पेरिफेरल्स करते हैं, ऑप्शन बी है रैम करती है, ऑप्शन सी है रोम करती है और ऑप्शन डी है सीपीयू करता है, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं इसका राइट रहेगा ऑप्शन डी यानी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट सीपीयू, ठीक है। तो रोम की भी फुल फॉर्म पूछी जाती है आपसे, रीड ओनली मेमोरी, ठीक है। और रैम की फुल फॉर्म पूछी जाएगी तो रैंडम एक्सेस मेमोरी, ठीक है। तो इसके बाद चलते हैं हम सीधा क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। फोर्थ में हमसे पूछा है which among the following is not a high level computer language. आपसे सिंपली इनमें से पूछा है कि इनमें से कौन सी ऐसी लैंग्वेज है जो हाई लेवल लैंग्वेज नहीं है, ठीक है। तो ऑप्शन जब तक पढ़ता हूँ आप राइट आंसर गेस कर लेना। ऑप्शन ए है फोर्ट्रेन, ऑप्शन बी है सी लैंग्वेज, ऑप्शन सी है कोबोल लैंग्वेज और ऑप्शन डी है बाइनरी लैंग्वेज। तो मैं आपको बता दूं इसका भी राइट रहेगा ऑप्शन डी, ठीक है। बाइनरी लैंग्वेज जो ज़ीरो एंड वन की फॉर्म में होती है, इसमें हम मैं आपको बता दूं ये जो है ये कंप्यूटर रीड करता है, ठीक है। और आपको बता दूं ये जो है ये हाई लेवल लैंग्वेज नहीं है, ठीक है, ये लो लेवल लैंग्वेज इसमें काउंट होती है। जहाँ तक बात है फोर्ट्रेन, सी, सी प्लस या फिर कोबोल, ये सारी क्या है हाई लेवल लैंग्वेजेस। इसके बाद चलते हैं हम सीधा क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। Which of the following comprise the input devices. इनमें से बताना आपको कि इनपुट डिवाइसेस कौन से हैं, ठीक है। ऑप्शन जब तक पढ़ता हूँ आप राइट आंसर गेस करने की कोशिश करना। तो ऑप्शन ए है कीबोर्ड, ऑप्शन बी है मॉनिटर, ऑप्शन सी है प्रिंटर और ऑप्शन डी है नन ऑफ these, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं इसका राइट रहेगा हमारा ऑप्शन ए, ठीक है। सिंपली आपसे पूछा है कि इनमें से इनपुट डिवाइसेस कौन सा है, ठीक है। तो मॉनिटर जो है ये क्या है, ये है एक आउटपुट डिवाइस, प्रिंटर आउटपुट देता है और नन ऑफ दी तो हो नहीं सकता क्योंकि कीबोर्ड इसका आंसर है, ठीक है। तो ऑप्शन ए राइट रहेगा फिफ्थ क्वेश्चन का। फिर इसके बाद है हमारा question number six, which of the following device comprises the output unit. इसमें से आपको आउटपुट यूनिट बताना है, ठीक है। तो ऑप्शन जब तक पढ़ता हूँ आप राइट आंसर गेस करने की कोशिश करना। ऑप्शन ए है कंट्रोल यूनिट, ऑप्शन बी है वीडियो यानी visual display unit, option C है सेकेंडरी मेमोरी और ऑप्शन डी है प्राइमरी मेमोरी। तो मैं आपको बता दूं इजी था ये भी question. Option question number six का राइट रहेगा ऑप्शन बी, ठीक है, विजुअल डिस्प्ले यूनिट जैसे कि मॉनिटर को ही कहते हैं वो, ठीक है। तो आप याद रखना क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट रहेगा बी ऑप्शन। इसके बाद चलते हैं हम सीधा क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेवन में हमसे पूछा है which of the following lies within the CPU. CPU के अंडर क्या होता है इनमें से, ठीक है। ऑप्शन जब तक पढ़ूंगा आप राइट आंसर गेस कर लेना, ठीक है। ऑप्शन ए है प्राइमरी मेमोरी होती है, ऑप्शन बी है सेकेंडरी मेमोरी होती है, ऑप्शन सी है माउस होता है, होता है या ऑप्शन डी है कीबोर्ड। तो मैं आपको बता दूं माउस, कीबोर्ड इनको तो आप सीधा क्रॉस कर सकते हैं। अब रहा प्राइमरी मेमोरी और सेकेंडरी मेमोरी, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं इसका राइट रहेगा ऑप्शन ए यानी प्राइमरी मेमोरी, ठीक है। प्राइमरी मेमोरी जो होती है वो सीपीयू में होती है। सेकेंडरी मेमोरी जो होती है वो कंप्यूटर डायरेक्टली एसेस नहीं कर सकता है, तो वो सेकेंडरी में काउंट किया जाता है, इसलिए प्राइमरी मेमोरी इसका राइट रहेगा ऑप्शन, ठीक है। तो इसके बाद है हमारा question number eight, which of the following devices incorporated a mechanical calendar computer. में से आपको बताना है कौन सा है जो इनकॉर्पोरेट करता है मैकेनिकल कैलेंडर को, ठीक है। तो ऑप्शन जब तक पढ़ूंगा आप राइट आंसर गेस करने की कोशिश करना। ऑप्शन ए है एस्ट्रोलेब, ऑप्शन बी है गियर व्हील्स, ऑप्शन सी है अबेकस और ऑप्शन डी है गियर ट्रेन। मैं आपको बता दूं इसका राइट रहेगा हमारा ऑप्शन ए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट का ए ऑप्शन राइट रहेगा, ठीक है। एस्ट्रोलेब जो है उससे ही क्या कर सकते हैं, इनकॉर्पोरेट मैकेनिकल कैलेंडर को, ठीक है। तो आई होप आपने क्वेश्चन नंबर एट का राइट ए राइट आंसर ए लगा दिया होगा, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन हमारा, जिसमें हमसे पूछा है what was the name of first vacuum tube invented by Lee de Forest in 1906। Simply आपसे पूछा है कि इनमें से फर्स्ट वैक्यूम ट्यूब जो इन्वेंट की थी ली डी फॉरेस्ट ने, उसका क्या नाम था। तो ऑप्शंस आपके सामने आप देख सकते हो, मैं आपको सीधा इसका राइट आंसर बता देता हूँ। इसका राइट रहेगा ऑप्शन डी यानी रेडियन, ठीक है। इसके बाद चलते हैं हम सीधा question number question number nine में आपको कुछ और भी पॉइंट्स जैसे कि आप याद रख सकते हो, जैसे इसमें पूछा हुआ है फर्स्ट फर्स्ट वैक्यूम ट्यूब जो थी वो इन्वेंट हुई थी 1906 में और ली डे फॉरेस्ट ने उसको किया था, ठीक है। ये भी आप ध्यान में रख सकते हो, इसमें ये भी क्वेश्चन आ सकता है। इसके बाद चलते हैं हम सीधा क्वेश्चन नंबर टेन की ओर। क्वेश्चन नंबर टेन में है where are the instructions which are use to run a digital computer store, ठीक है। कहाँ पे होती हैं? ऑप्शंस हैं ए मदरबोर्ड में, ऑप्शन बी है हार्ड डिस्क में, ऑप्शन सी है मेमोरी में, या फिर ऑप्शन डी है ऑल ऑफ the above, इन सब में। I hope आपने इसका राइट आंसर गेस कर लिया होगा। तो मैं आपको बता दूं इसका राइट रहेगा ऑप्शन सी, ठीक है। ये सब जो भी इंस्ट्रक्शंस होती हैं किसमें होती हैं? रोम में, यानी मेमोरी में होंगी फिर, ठीक है। रोम में क्या दिया होता है, जो भी उसको रन करने के लिए डिजिटल कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शंस होती हैं वो स्टोर्ड होती हैं, ठीक है, ये याद रखना आप। इसके बाद चलते हैं हम सीधा क्वेश्चन नंबर इलेवन की ओर। Each box in a spreadsheet is a called, simply ये मैंने आपसे पहले भी पूछा हुआ है कि जो बॉक्सेस होते हैं स्प्रेडशीट में एंड डिफरेंट, उनको क्या बोला जाता है। तो मैं आपको सीधा राइट आंसर ही बता देता हूँ, उसको बोलते हैं सेल, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का ए ऑप्शन बिल्कुल राइट रहेगा। इसके बाद चलते हैं हम सीधा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की ओर। ट्वेल्व में हमसे पूछा है the letter and number the intersecting column and row is the, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं, जैसे उसको इस तरह की लाइंस होती हैं, इनको जब काटते हैं तो ये जो होते हैं ना, इनको बोलते हैं सेल, हमने पढ़ लिया। लेकिन ईच हर एक की जो ये होती है इसमें इंटरसेक्ट करते हैं, ये इससे हमारे हमें क्या पता चलता है, इससे हमें क्या पता चलता है, तो इससे हमें सेल एड्रेस का पता चलता है, ठीक है। तो याद रखना क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का सी ऑप्शन बिल्कुल राइट रहेगा।
इसके बाद चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर थर्टीन की ओर। हमसे पूछा है spelling and grammar check option in a Word document 2007 is available in dash menu. कौन से मेनू में होता है? तो ऑप्शंस जब तक मैं पढ़ूंगा आप राइट आंसर गेस करने की कोशिश करना, ठीक है। ऑप्शन ए है होम में, ऑप्शन बी है मेलिंग में, ऑप्शन सी है व्यू में, ऑप्शन डी है रिव्यू में, ऑप्शन ई है पेज लेआउट में। मैं आपको बता दूं ऐसे जैसे क्वेश्चन ही होते हैं जो मैक्सिमम टाइम आप वहाँ पे गलत करके आ जाते हो, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट रहेगा ऑप्शन डी, ठीक है, रिव्यू में होते हैं ये सब, ठीक है, याद रखना क्वेश्चन नंबर थर्टीन का डी ऑप्शन राइट रहेगा। इसके बाद चलते हैं हम सीधा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की ओर। इसमें लिखा है to paste an individual item in in a file immediately click. हमें क्या क्लिक करना पड़ता है? तो आपको मैं बता दूं कट, कॉपी, पेस्ट, इनके शॉर्टकट तो आपको पता होने ही चाहिए, ठीक है। तो कट के लिए, कॉपी के लिए और पेस्ट के लिए कंट्रोल प्लस वी यूज़ करेंगे हम पेस्ट के लिए, ठीक है। कंट्रोल प्लस सी हम यूज़ करेंगे किसके लिए? कॉपी करने के लिए, और कंट्रोल प्लस एक्स यूज़ करेंगे हम और कट करने के लिए, ठीक है। तो फिर हमारा कौन सा राइट रहेगा इसमें से? Control plus <clears throat> sorry control plus B बिल्कुल राइट रहेगा, option B. Question number fourteen का बी ऑप्शन बिल्कुल राइट रहेगा, ठीक है। इसके बाद चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की ओर। इसमें हमें हमसे पूछा है another term for the internet is, ठीक है। ये भी मैं आपको पढ़ा चुका हूँ, रिवीजन हो जाएगी इससे आपकी। बहुत से बच्चों का अभी ये भूल भी चुका होगा, ठीक है। भूलना नहीं है, याद रखना है। अनदर टर्म फॉर इंटरनेट क्या होती है? ऑप्शंस हैं वेब होती है, ऑप्शन बी है डब्ल्यू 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 यानी वर्ल्ड वाइड वेब होता है, ऑप्शन सी है साइबर स्पेस होती है, ऑप्शन डी है अर्पानेट होता है, या फिर नन ऑफ these जो आपको वहाँ पे नहीं मिलेगा क्योंकि ऑप्शन फोर ही होंगे वहाँ पे, ठीक है। तो आपको बता दूँ इसका राइट रहेगा ऑप्शन सी, ठीक है। साइबर स्पेस बुक को इंटरनेट बोला जाता है या फिर इंटरनेट को ही एक अनदर टर्म साइबर स्पेस के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है उसकी। इसके बाद हम चलते हैं सीधा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की ओर। इसमें हमसे पूछा है which ports connect different types of instrument to CPU. CPU के साथ जो कनेक्टेड होते हैं, जैसे कीबोर्ड कनेक्टेड होता है, माउस कनेक्टेड होता है, ये कौन से जो मतलब उसमें पोर्ट होता है उसमें होते हैं। तो मैं आपको बता दूं, आप आप गेस करके इसका राइट आंसर गेस कर सकते हैं। इजी क्वेश्चन है। ऑप्शन बी यू एस भी है, सी पी यू भी है, यू एस बी भी है और एम I D I भी है, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट डिजिटल इंटरफेस भी है। तो मैं आपको बता दूं इसका राइट रहेगा हमारा ऑप्शन सी, ठीक है। आपने देखा होगा यूएसबी होती है जिससे हम कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन सेवनटीन हमारा, इसमें हमसे पूछा है workbook is a collection of. Workbook जो होती है वो कलेक्शन होती है किन का, चार्ट्स का, वर्कबुक का ही, वर्कशीट्स का, या फिर ऑप्शन डी है ए एंड सी। तो मैं आपको बता दूं वो कलेक्शन होती है किसका, वर्कशीट्स का। तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का फिर इससे सी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल राइट रहेगा, ठीक है। इसके बाद चलते हैं हम सीधा क्वेश्चन नंबर एटीन की ओर। एटीन में हमसे पूछा है याहू इज़ ए, ठीक है, जैसे कि आपको बताया हुआ है W W W dot Yahoo dot com, ये क्या है, क्या ये कोई वेबसाइट है फॉर कंज्यूमर रॉन्ग, या फिर सुपर कंप्यूटर है कोई, या फिर एक पोर्टल है, या फिर ऑर्गेनाइजेशन है that allocates web addresses. तो मैं आपको बता दूं इसका राइट रहेगा ऑप्शन सी, ये क्या है, एक पोर्टल है। तो क्वेश्चन नंबर एटीन का भी सी ऑप्शन जो है बिल्कुल राइट रहेगा, ठीक है। इसके बाद चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर नाइनटीन की ओर। नाइनटीन में हमसे पूछा है कि first network that used that given rise to internet. आपको सिंपली पूछा हुआ है कि जो फर्स्ट नेटवर्क था जिससे इंटरनेट का राइज हुआ था वो कौन सा है। ऑप्शंस हैं अर्पानेट था वो, ऑप्शन बी है एन एस एफ नेट था, या वी नेट था, या फिर ए एंड बी जो है वो दोनों थे। तो मैं आपको बता दूं वो कोई और नहीं बल्कि अर्पानेट ही था, ठीक है। ऑप्शन ए जो है नाइनटीन का वो बिल्कुल करेक्ट रहेगा। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। तो ट्वेंटी में हमसे पूछा है जो बेसिक, कबोल, अल्गोल जो है ये किसकी एग्जांपल्स हैं, ठीक है। राइट आंसर करने की कोशिश करना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपके इसमें से ट्वेंटी में से कितने ठीक हुए हैं, ठीक है। इसमें स्कोर हर एक का फिफ्टीन प्लस होना ही होना चाहिए, ठीक है। इतने भी मुश्किल नहीं थे, एक दो क्वेश्चन को छोड़ के आगे आप कर सकते थे, ठीक है। तो आपसे पूछा है बेसिक, कोबोल, एल्गोल ये जो है ये सारी एग्जांपल्स हैं किसके, क्या ये कोई हाई लेवल लैंग्वेजेस हैं, लो लेवल लैंग्वेजेस हैं, मिडल लेवल लैंग्वेजेस हैं, या फिर सब कुछ है ये, या फिर कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो ऑप्शंस आपके सामने हैं, आप राइट आंसर गेस कर सकते हैं क्योंकि ऐसा क्वेश्चन मैंने आपको पहले ही समझा दिया है। तो ट्वेंटी का राइट रहेगा ऑप्शन ए, ठीक है। हाई लेवल लैंग्वेजेस हैं BASIC, ALGOL, COBOL, C, C plus plus, Java, ये सब, ठीक है। तो गाइज इसी के साथ हमारे जो ट्वेंटी क्वेश्चंस थे कंप्लीट होते हैं। कमेंट करके ये ज़रूर बताइएगा कि आपके कितने इसमें से करेक्ट हुए हैं। Thank you guys. Next हम मिलेंगे इम्पोर्टेंट आपके लिए एक मॉक टेस्ट लेके, जो फुल मॉक टेस्ट होगा, जिसमें हम हंड्रेड क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे जो अकॉर्डिंग टू सिलेबस हैं, जिसमें ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस होंगे कंप्यूटर के, जीके के होंगे ट्वेंटी क्वेश्चंस, ट्वेंटी ही रीजनिंग के क्वेश्चन होंगे, ट्वेंटी ही इंग्लिश के क्वेश्चन होंगे और फिफ्टीन क्वेश्चन होंगे मैथमेटिक्स या क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के। ठीक है, पूरा एग्जैक्ट आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग उसमें वेटेज रहेगी, जितने वहाँ पे मार्क्स हैं उतने ही इसमें। ठीक है, तो थैंक यू गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।